गाइज, आजकल लोग वॉच खरीदने से ज़्यादा smart watch खरीदना प्रेफर करते हैं, क्योंकि आप smart watch में टाइम भी देख सकते हो, साथ ही काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ भी कर सकते हो। वैसे तो 1500 रेंज में मार्केट में काफ़ी सारे smart watch मिल जाएंगे, बट सब में आपको फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले नहीं मिलता एंड और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिसिंग होती है। मैंने काफ़ी रिसर्च किया है एंड उसके बाद ही इस smart watch का मैं रिव्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपका बजट 1300 रुपये है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इससे बेटर smart watch नहीं मिलने वाला है।
आपको 1300 रुपये में
बात करें बॉक्स की, तो बॉक्स के ऊपर आपको सिर्फ smart watch का एक इमेज मिल जाता है। साइड में बेसिक पैरामीटर्स मिल जाएंगे, जैसे इसमें 1.4 इंच का डिस्प्ले है, 170 mAh की बैटरी है जो कि 7 से 10 दिन का बैटरी बैकअप आराम से दे देती है। साथ ही ये IPX7 certified है, यानी ये वॉच वाटरप्रूफ भी है। दूसरे साइड आपको कुछ इसके फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे dynamic heart rate, all day activity and message reminder. पीछे की तरफ आपको इस वॉच के बारे में कुछ ओवरव्यू लिखा हुआ मिल जाएगा। अब करते हैं बॉक्स को ओपन, तो इसमें सबसे पहले मिल जाता है एक यूजर मैनुअल जो कि इंग्लिश में, आप पढ़ना चाहो तो इसे पढ़ सकते हो। Then निकल के आता है हमारा smart watch जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट लग रहा है एंड इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है। Then निकल के आता है चार्जिंग डॉक, जिसकी हेल्प से ही आपको इस smart watch को चार्ज करना है। सो अब बात करते हैं smart watch की, तो ये है bakeey p8 smart watch. इसकी जो बिल्ड क्वालिटी एंड फिनिशिंग है वो मुझे काफ़ी बेहतरीन लगी। इसका जो लुक है वो एप्पल वॉच से काफ़ी मिलता जुलता है एंड ये वॉच दिखने में भी काफ़ी प्रीमियम smart watch लगता है। पीछे के साइड आपको सारे बिल्ट इन सेंसर्स मिल जाते हैं, साथ ही यहीं पे इसका चार्जिंग पॉइंट भी है। इस smart watch का जो स्ट्रैप है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, मतलब मैं इसे एक्सप्लेन नहीं कर सकता। आप इसे टच करोगे तभी फील ले पाओगे कि आखिरकार ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। सो करते हैं इस smart watch को ऑन। ऑन करने के लिए आपको बस साइड वाले बटन को लॉन्ग प्रेस किए रहना है एंड बस smart watch ऑन हो जाएगा। होम स्क्रीन पे आप लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको स्टेप्स काउंट दिखेंगे। अगेन लेफ्ट स्वाइप करने पे हार्ट रेट मॉनिटरिंग दिखेगा। नेक्स्ट पेज पे स्लीप डिटेल्स दिखेगा एंड एक बार और स्वाइप करने पे आप होम स्क्रीन पे आ जाओगे। इसका आप वॉच फेस चेंज करना चाहो तो आप होम स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करके स्लाइड करके चेंज कर सकते हो। इसमें आपको 200 से 300 के करीब वॉच फेसेज एंड साथ ही कस्टम वॉच फेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। ये smart watch 1.4 इंच के फुल टच स्क्रीन के साथ में आता है और 2 हफ्ते यूज करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ इसकी जो स्क्रीन है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसका जो ब्राइटनेस है वो मुझे काफ़ी सही लगा। आप कितनी भी धूप में क्यों ना हो, आपको डिस्प्ले हमेशा दिखाई देने वाला है। वॉच में नीचे की तरफ स्वाइप करने पे आपको यहाँ पे flash light, vibration, weather, brightness settings, lock का ऑप्शन मिल जाता है। वॉच में आप ऊपर की तरफ स्लाइड करोगे तो आप मेनू में चले जाओगे। यहाँ पे आपको स्टेप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे आपको स्टेप्स काउंट एंड डिस्टेंस वगैरह देख सकते हो। Then है मैसेज, जिसमें आपके फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो वो यहाँ पे शो होगा।
अगला है स्लीप। इसमें आपको आपकी स्लीप की डिटेल्स शो होंगी, जैसे कि आप रात में कितने घंटे सोए वगैरह वगैरह। Then option आ जाता है हेल्थ का, जिसमें आपको BP monitoring, heart rate monitoring, SpO2 monitoring का ऑप्शन मिल जाता है। Then option है ट्रेनिंग का, यानी स्पोर्ट्स मोड का, जिसमें walking, running, cycling, badminton, basketball, football का ऑप्शन मिल जाता है। अगला ऑप्शन है वेदर का, जो कि मेरे लिए तो काफ़ी हेल्पफुल है। उसके बाद मिल जाता है म्यूजिक प्लेयर का फीचर, जिससे आप अपने फ़ोन में के सॉन्ग को नेक्स्ट, प्रीवियस, प्ले, पॉज कर सकते हो। साथ ही मिल जाता है ब्राइटनेस का ऑप्शन, जिससे आप smart watch के ब्राइटनेस को बढ़ा घटा सकते हो। Then मिल जाता है शटर का ऑप्शन, जिससे आप अपने smart watch से अपने फ़ोन के कैमरा के शटर को कंट्रोल कर सकते हो। अगला है स्टॉप वॉच। उसके बाद फ्लैश लाइट, एंड इस फीचर ने भी मेरी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की है। जब भी आप फ्लैश लाइट ऑन करोगे तो पूरा स्क्रीन लाइट अप हो जाता है एंड अंधेरे में अगर आपके पास फ़ोन वगैरह ना हो या किसी सिचुएशन में फ़ोन पॉकेट से निकालने में इशू आ रहा हो तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। उसके बाद मोर में जाने पे switch style, power off, reset, restart, about का ऑप्शन मिल जाता है। इस smart watch को कंट्रोल एंड फिटनेस डिटेल्स वगैरह जानने के लिए आपको एक ऐप मिल जाएगा जिसका नाम है डाफिट, जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। सो सबसे पहले हम smart watch को ऐप से कनेक्ट कर लेते हैं। अब smart watch तो हो चुका है ऐप एंड फ़ोन से कनेक्ट। यहाँ पे आपको कनेक्टेड दिखेगा एंड साथ ही साथ smart watch का बैटरी परसेंटेज दिखाई देगा। ऐप में सबसे पहले ऑप्शन मिल जाता है वॉच फेसेस का, जिसमें आपको 3 वॉच फेस दिखाई देंगे एंड नीचे में आपको मोर वॉच फेस का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप जाओगे तो यहाँ पर आपको ढेर सारे वॉच फेसेस मिल जाएंगे। आप देख सकते हो कि मैं स्लाइड करते जा रहा हूँ बट वॉच फेसेस खत्म ही नहीं हो रहे। अब मुझे इसमें से ये वाला वॉच फेस इस smart watch में सेट करना है, तो इसके लिए मुझे सिंपली इस वॉच फेस पे क्लिक करना है एंड डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना है एंड बस ये वाला वॉच फेस सेट हो जाएगा, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। साथ ही साथ आप इस smart watch में कस्टम वॉच फेस भी क्रिएट कर सकते हो। इसके लिए जो आपको फर्स्ट वाला जो वॉच फेस दिखाई दे रहा है उसके सामने आपको एडिट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको उसे एडिट करना है। Then आपको जो भी पिक्चर सेट करना हो उसे अपने गैलरी से चूज कर लेना है एंड उसे क्रॉप करके टिक पे क्लिक कर देना है। Then time का जो पोजीशन है वो ऊपर है, जो मेरे शकल के ऊपर दिख रहा है, तो मैं इसे नीचे कर देता हूँ। साथ ही नीचे में आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। सारी चीजें कर देने के बाद आपको सिंपली सेव बटन पे टैप करना है एंड थोड़े ही टाइम में ये जो वॉच फेस है वो वॉच में सेट हो जाएगा। इसके बाद ऐप का नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है नोटिफिकेशन का, जिसमें आप फोन, मैसेज, व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह के नोटिफिकेशन को इनेबल कर सकते हो एंड सारे जो नोटिफिकेशन होंगे वो आपके smart watch में शो होंगे। अगला ऑप्शन है अलार्म का, जिससे आप smart watch में अलार्म लगा सकते हो। Then है शटर का ऑप्शन, जिससे आपके फोन में कैमरा ओपन हो जाएगा, जिसे आप अपने वॉच से कंट्रोल कर सकते हो। Then option आ जाता है अदर्स का, जिससे आप वॉच की सेटिंग्स, डाटा को कस्टमाइज कर सकते हो। साथ ही साथ वॉच के सॉफ्टवेयर को भी अपग्रेड करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा आप ऐप के होम पेज पे जाओगे तो वहाँ पे आपको steps, sleep, heart rate, BP, blood oxygen, outdoor running वगैरह की सारी डिटेल्स मिल जाने वाली है। ये smart watch आपके फिजिकल एक्टिविटीज को ट्रैक कर सकता है, आपके स्लीप को भी मॉनिटर कर सकता है। इसमें 170 mAh की बैटरी है जो कि फ़ोन से ऑलवेज कनेक्ट किए रहने पर मुझे इसने अप्रॉक्स 10 दिन का बैटरी बैकअप दिया था। एंड अगर आप इसे फ़ोन से कनेक्टेड ना रखो तो आपको इसे ज़्यादा ही बैटरी बैकअप देगा। अगर आपको कोई नोटिफिकेशन आता है तो वो नोटिफिकेशन इस वॉच में दिखाई देगा एंड वॉच वाइब्रेट भी करेगा। साथ ही अगर किसी का कॉल आता है तो आपको smart watch में जो कॉल कर रहा है उसका नाम शो करेगा एंड वाइब्रेट भी करेगा। आप कॉल को डायरेक्टली smart watch से पिक नहीं कर सकते हो, इसके लिए आपको फ़ोन से पिक वगैरह करना पड़ेगा। इसका जो प्राइस है वो ऊपर नीचे होते रहता है। अभी इसका प्राइस लगभग 2000 रुपये, जो कि कम ज़्यादा होते रहता है।
बट आपको मैं एक कूपन कोड डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, साथ ही कूपन कोड आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएगा, जिसका यूज करके आपको ये smart watch सिर्फ और सिर्फ 1300 में मिल जाएगा।
इस smart watch को आप बैंगलोर से बाय कर सकते हो। आपको कोई भी कस्टम या एक्स्ट्रा चार्जेस पे नहीं करने हैं। आपको वेबसाइट पे जितना प्राइस दिखेगा आपको बस उतना ही पे करना है एंड 10 से 15 दिन में ये smart watch आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा। इसका बाइंग लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अगर आपका बजट 1300 का है
तो अभी जाओ ऑर्डर प्लेस करो, क्योंकि इससे अच्छी smart watch इस प्राइस में नहीं मिलने वाली है। सिर्फ 2000 में आपको 10 से 15 दिनों का बैटरी बैकअप मिल रहा है, कस्टम वॉच फेस के साथ साथ हंड्रेड्स ऑफ वॉच फेसेस मिल रहे हैं, फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल रहा है, वेदर सपोर्ट मिल रहा है, all day heart rate monitoring मिल रहा है। अब और क्या चाहिए? 2000 रुपये का बजट है तो अभी जाओ ऑर्डर करो। बाय लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। सो इतना ही था इस वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया इस वीडियो को लाइक तो जरूर कीजिएगा एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। मैं हूं मिलता हूँ अगले कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।